नमस्कार, Jharkhandi News में आपका स्वागत है। आइए झारखंड राज्य के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग को लेकर महाराष्ट्र के पूर्व सीएम और भाजपा नेता नारायण राणे ने राज्यपाल भगत सिंह से मुलाकात की और राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग की है। उन्होंने कहा कि वायरस के कारण राज्य की स्थिति प्रतिदिन बिगड़ती जा रही है, जिस पर राज्य सरकार निपटने में पूरी तरह विफल है। हम आपको बता दें कि स्वास्थ्य मंत्रालय के मुताबिक महाराष्ट्र में संक्रमित मरीजों की संख्या पचास हज़ार के पार जा चुकी है। बीते 24 घंटा में तीन हज़ार से ज़्यादा मामले सामने आए हैं, जो कि चिंता का विषय बन चुका है। स्थिति को देखते हुए नारायण राणे ने राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने की मांग की है। झारखंड मौसम विभाग ने गर्मी को देखते हुए कई जिलों में येलो अलर्ट जारी किया है। राजधानी रांची समेत कई जिलों में तापमान 40 डिग्री के पार है, जबकि सबसे ज़्यादा तापमान पलामू प्रमंडल के तीनों जिला का है। पलामू प्रमंडल का तापमान 45 डिग्री के पार चला गया है। इसे देखते हुए मौसम विभाग ने इन जिलों में दो दिन के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। सीबीएसई स्कूल 15 जुलाई बाद खुलेंगे। सीबीएसई स्कूल में फिलहाल ऑनलाइन पढ़ाई जारी है। ऐसे में सीबीएसई स्कूल 15 जुलाई बाद खोलने का फैसला लिया है। स्कूल खुलने के बाद बच्चों को सप्ताह में तीन दिन स्कूल आने की अनुमति होगी, जबकि तीन दिन ऑनलाइन क्लास में जुड़े रहना होगा। विद्यार्थियों का सिलेबस पूरा करने को लेकर तैयारी की जा रही है। शनिवार को फुल डे स्कूल दिया जाएगा, जबकि विद्यार्थी को स्कूल तक पहुंचाने का कार्य अभिभावक द्वारा किया जाएगा। झारखंड में आज 31 नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जो रांची के सिल्ली से 10, लातेहार से 5, सिमडेगा से 3, पश्चिमी सिंहभूम से 3, गढ़वा से 2, बोकारो से 2, जमशेदपुर से 1, पलामू से 1, खूंटी से 1, रामगढ़ से 2, गुमला से 1 हैं। झारखंड में कुल संक्रमितों की संख्या 377 से बढ़कर 408 हो गई, जबकि 148 लोग स्वस्थ हुए और 4 की मृत्यु हो गई। भारत में कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख चौवालीस हज़ार नौ सौ इकतालीस है, जबकि साठ हज़ार सात सौ छः लोग स्वस्थ हुए और इकतालीस सौ बहत्तर की मृत्यु हो गई। प्रवासी मजदूरों को घर से निकालने पर हेमंत सरकार से मिला मदद। प्रवासी मजदूरों को मकान मालिक द्वारा घरों से निकालने की सूचना कंट्रोल रूम नंबर पर मिली। मजदूरों को घर से निकालने की सूचना के बाद कंट्रोल रूम नंबर के अधिकारियों ने मजदूरों के रूम मालिकों का नंबर लेकर बातचीत किया और समझाया। बहुत कोशिश करने के बाद रूम मालिकों ने कुछ मजदूरों को रहने का अपने घर बुलाया। तमिलनाडु से झारखंड के लिए पैदल निकले मजदूरों को रास्ते में रोकने की कोशिश की जा रही है। मजदूरों को सोल्ट होम में जगह मिली है। हम आपको बता दें कि महाराष्ट्र और तमिलनाडु में फंसे मजदूरों की संख्या लगभग दो लाख बारह हजार है।
लॉकडाउन के बाद पहली घरेलू उड़ान का अनुभव, पहले ही दिन दो फ्लाइट रद्द। लॉकडाउन के कारण 25 मार्च से बंद हुई घरेलू उड़ानें 25 मई से शुरू हुई। यात्रियों को यात्रा के दौरान पानी के अलावा कोई खाद्य सामग्री नहीं दिया गया। एयरपोर्ट में प्रवेश करने से पहले यात्रियों को पूरी तरह सैनिटाइज किया गया। इसके लिए सैनिटाइजेशन स्टैंड में अंदर प्रवेश करना होगा। चेहरे पर मास्क और मोबाइल में मोबाइल सेतु ऐप का होना जरूरी है। इंडिगो के तरफ से एक किट दिया जाएगा जिसमें मास्क और सैनिटाइजेशन होगा। साथ में यात्री एक फेस शील्ड भी दिया जा रहा है, जिससे यात्रा में कोई परेशानी न हो। पाकुड़ में संक्रमण की दस्तक, सभी सूरत से लौटे। पाकुड़ जिला में एक साथ चार पॉजिटिव मरीज मिले, जो सभी एक ही परिवार के सदस्य हैं और सूरत से झारखंड लौटे हैं। इसमें एक बच्चा भी सम्मिलित है। उपायुक्त कुलदीप चौधरी ने कहा कि सभी मरीजों को लिट्टीपाड़ा अस्पताल में भर्ती कराया गया है। उन्होंने जिला वासियों से अपील किया है कि वायरस को रोकने में जिला प्रशासन का सहयोग करे। प्राइवेट स्कूल में ग्यारहवीं कक्षा में नामांकन शुरू। राजधानी स्कूलों में ग्यारहवीं कक्षा के लिए नामांकन प्रक्रिया शुरू हो गई है। कई स्कूल ऑनलाइन तो कई स्कूल ऑफलाइन फॉर्म दे रहे हैं। इस बार नामांकन के लिए विद्यार्थियों को ऑनलाइन परीक्षा भी देना होगा। हालांकि कई स्कूलों में दसवीं के मार्क्स के आधार पर ही नामांकन होगा। मजदूरों का रजिस्ट्रेशन ब्यौरा। प्रवासी मजदूर जो घर लौटना चाहते हैं उनके लिए ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन की सुविधा दी गई है। अब तक घर वापसी के लिए कुल रजिस्ट्रेशन सात लाख बाईस हज़ार मजदूर ने कराया है, जबकि सरकारी आंकड़ों के अनुसार कुल दस लाख अड़तीस हज़ार प्रवासी मजदूर फंसे हुए हैं। सबसे ज़्यादा मजदूर महाराष्ट्र में फंसे हुए हैं, जिनका आंकड़ा लगभग दो लाख है, जबकि सबसे कम लक्षद्वीप में है, जिनका आंकड़ा सिर्फ दो है। मुख्यमंत्री ने कहा, चुनौतियों को अवसर में बदलना है। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने कहा कि फेम इंडिया ने जो स्थान और सम्मान दिया है उसके लिए मैं उन्हें धन्यवाद देना चाहता हूं, लेकिन मुझे खुशी तब होगी जब हमारा राज्य विकास के मुद्दे पर उच्चतम स्थान हासिल करेगा। उन्होंने कहा कि संक्रमण को लेकर जो चुनौतियां थी उनका आकलन पूर्व में ही कर लिया गया था। साथ ही निपटने के लिए विस्तृत कार्य योजना भी तैयार कर ली गई थी। Hemant Soren ने कहा कि आर्थिक स्तर पर तथा रोजगार स्तर पर कई गंभीर चुनौतियां हैं, लेकिन यह एक अवसर भी है। महाराष्ट्र से पश्चिम बंगाल जा रही बस झारखंड में पलटी। प्रवासी मजदूरों को मुंबई से कोलकाता ले जा रही बस रजरप्पा थाना क्षेत्र में पलटकर दुर्घटनाग्रस्त हो गई, जिसमें लगभग अड़तीस मजदूर घायल हो गए। सभी घायलों का इलाज रांची स्थित रिम्स अस्पताल में किया जा रहा है। बताया जाता है कि 50 मजदूर मिलकर तीन लाख में एक बस बुकिंग किए थे, जो महाराष्ट्र से कोलकाता जा रहे थे। हजारीबाग में सादगी के साथ मनाया गया ईद। हजारीबाग के बड़कागांव प्रखंड के क्षेत्र में शांतिपूर्वक और सादगी के साथ ईद का पर्व मनाया गया। क्वारंटाइन सेंटर में प्रवासी मजदूरों ने ईद की नमाज अदा की। इस दौरान सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया गया। मजदूरों को ईद की मुबारक देने पंचायत समिति के सदस्य भी पहुंची और स्थिति का जायजा लिया।
Ranchi एयरपोर्ट पर एएसएम स्कैनर से जांच। रांची एयरपोर्ट अथॉरिटी की ओर से विनोद शर्मा ने बताया कि नागर विमान मंत्रालय द्वारा दी गई सभी गाइडलाइंस का पालन रांची एयरपोर्ट पर हो रहा है। यात्रियों को दो घंटा पहले बुलाकर उनके सामान और उनको सैनिटाइज किया जा रहा है। यात्रियों की थर्मल स्कैनिंग के बाद हाथ सैनिटाइज कराते हैं। उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी जांच के दौरान यात्रियों के शरीर को छुआ नहीं जा रहा, उनके बॉडी को एएसएम स्कैनर के जरिए स्कैन कर लेते हैं। गढ़वा में मरीजों की संख्या बावन पहुंची। गढ़वा जिला में दो नए मरीज मिलने के साथ ही संक्रमित लोगों की संख्या बावन पहुंच गई है। हालांकि अब तक सात मरीज ठीक हो चुके हैं। गढ़वा के सिविल सर्जन ने बताया कि जो लोग पॉजिटिव मिले हैं उनमें से अधिकांश प्रवासी मजदूर हैं। वे लोग छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और गुजरात से लौटे हैं। हम आपको बता दें कि गढ़वा इससे पहले संक्रमण मुक्त हो चुका था। कोडरमा में मौत के बाद कर्फ्यू। कोडरमा जिला में 23 मई की रात एक साथ 11 पॉजिटिव मामला सामने आने के बाद पुलिस प्रशासन ने गांव को कंटेनमेंट जोन में तब्दील करके कर्फ्यू लगा दिया है। आपको बता दें कि 23 मई को रात जेपी हॉस्पिटल में एक 18 वर्षीय संदिग्ध की मौत हो गई है। छह श्रमिक स्पेशल ट्रेन से 6000 से अधिक मजदूर लौटे झारखंड। राज्य में श्रमिकों का लौटने का सिलसिला लगातार जारी है। आज मुंबई सेंट्रल से खुली ट्रेन 1100 से अधिक मजदूर को लेकर कोडरमा स्टेशन पहुंची। सभी का थर्मल स्कैनिंग के बाद बस द्वारा उन्हें गंतव्य जिला तक भेजा गया। बोकारो रेलवे स्टेशन पर आज पांच स्पेशल ट्रेन भी पहुंची, जिसमें लगभग 5000 मजदूर थे। राज्यपाल ने कर्मचारियों के बीच आर्सेनिक एल्ब थर्टी का किया वितरण। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने सोमवार को राजभवन में सफाई कर्मियों एवं कर्मचारियों के बीच होम्योपैथिक दवा आर्सेनिक एल्ब थर्टी का वितरण किया। यह दवा संक्रमण रोकथाम हेतु केंद्रीय आयुष मंत्रालय द्वारा जारी एडवाइजरी के अनुसार झारखंड सरकार के आयुष विभाग के आदेश पर उपलब्ध कराई गई। राजभवन में लगभग 500 परिवारों के बीच दवा उपलब्ध कराई गई। लॉकडाउन में राजनीतिक का मोहरा बने मजदूर। झारखंड में प्रवासी मजदूर इस संकट की घड़ी में राजनीति का मोहरा बन गए हैं। विधायक सरजू राय ने एक ट्वीट किया कि प्रवासी मजदूर राजनीति का मोहरा बनते जा रहे हैं, उन्हें लाने की जिम्मेदारी किसकी है के सवाल पर सीएम पीएम पर फेंका फेंकी ठीक नहीं है। उन्होंने कहा कि भारत का संविधान हम सभी धनी गरीब को देश के किसी भी कोने जाने, बसने, रोजगार करने की इजाज़त देता है। हम सभी भारत के नागरिक हैं, किसी राज्य के नहीं।
खूंटी के किसानों का कृषि नियंत्रण द्वारा बिक रही सब्जियां। लॉकडाउन की वजह से किसान काफ़ी प्रभावित हैं। ऐसे में उपायुक्त के निर्देशानुसार अनुमंडल पदाधिकारी हेमंत सती द्वारा सप्लाई चैन को दुरुस्त करने के लिए जिला स्तरीय डेडिकेटेड एग्रीकल्चर कंट्रोल रूम स्थापित किया गया है। यह कंट्रोल रूम अनुमंडल कार्यालय में स्थापित है। किसानों के समस्याओं को पंजीकृत किया जाता है तथा 16 घंटे के भीतर समाधान करने का प्रयास किया जा रहा है। किसान शिकायत कर अपना सब्जी बेच रहे हैं। गुमला जिला में 14 दिनों से एक सौ तिरपन लोगों की जांच रिपोर्ट पेंडिंग। गुमला जिला में जांच के लिए सैंपल लेने के बाद जांच रिपोर्ट में देरी हो रही है। कई लोग क्वारंटीन सेंटर में 14 दिन से अधिक रह रहे हैं, पर उनका जांच रिपोर्ट नहीं आ पा रहा है। ऐसे में लोग क्वारंटीन सेंटर में लगातार हंगामा कर रहे हैं। एक जून से चक्रधरपुर से 10 ट्रेनें चलेगी। एक जून से चक्रधरपुर रेल मंडल से होकर पाँच जोड़ी ट्रेनें चलेंगी। ये ट्रेनें रोजाना हावड़ा, पुरी, अहमदाबाद, दिल्ली और पटना जाएगी। साथ में दो ट्रेनें और चलेंगी जो टाटा नगर रेलवे स्टेशन से होकर दानापुर को जाएगी तथा दूसरी ट्रेन बड़बिल से खुलकर चाईबासा होते हुए हावड़ा तक जाएगी। झारखंड के 24 में से 23 जिला में फैला संक्रमण। झारखंड में एक दिन में 28 मामला मिलने के साथ ही अब झारखंड का सिर्फ एक जिला साहेबगंज ही संक्रमण से बचा है। झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची से 23, बोकारो से 7, हजारीबाग से 42, धनबाद से 8, गिरिडीह से 13, सिमडेगा से 8, कोडरमा से 27, गढ़वा से उनचास, पूर्वी सिंहभूम 25, पश्चिमी सिंहभूम 7, सरायकेला 4, लातेहार 9, लोहरदगा 2, रामगढ़ 11, गुमला 11, चतरा 1, पाकुड़ 4, Palamu 1, खूंटी 1 है। सफाई कर्मी को मरने पर 10 लाख, घायल होने पर फूटी कौड़ी नहीं। सफाई कर्मी को वॉरियर्स का दर्जा दिया गया है। मोहल्ले में उनके सम्मान में उन पर फूल बरसाए जा रहे हैं, तालियां बजाई जा रही है। पर इस जंग में लड़ते हुए किसी सफाई कर्मी की मौत हो जाए तो नगर निगम द्वारा 10 लाख रुपए देने की व्यवस्था की गई है। वहीं दूसरी ओर अगर कोई सफाई कर्मी की इस दौरान घायल हो जाता है तो उसे फूटी कौड़ी भी नहीं दी जाती। अभ्यर्थियों द्वारा पंचायत सचिव का फाइनल मेरिट लिस्ट जारी करने का मांग। इंटरमीडिएट स्तरीय प्रतियोगिता परीक्षा के पंचायत सचिव पद के अभ्यर्थियों ने अविलंब फाइनल मेरिट लिस्ट जारी करने की मांग की है। अभ्यर्थियों ने मुख्यमंत्री से झारखंड कर्मचारी चयन आयोग को त्वरित कार्रवाई करने का आदेश देने की मांग की है। बताया गया कि कर्मचारी चयन आयोग ने वर्ष 2017 में तीन हज़ार अट्ठासी पदों पर नियुक्ति के लिए प्रक्रिया शुरू की थी, जो अब तक लंबित है।
प्रवासी मजदूर जो झारखंड लौटना चाहते हैं और अपना पंजीकरण नहीं कराए हैं, वे पंजीकरण करा सकते हैं। वैसे मजदूर जो स्वयं झारखंड लौटने में सक्षम हैं, वे एकजुट होकर बस रिजर्व कर जल्द घर लौट सकते हैं। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करें और आप हमें कमेंट में अपना राय अवश्य दें। Thank.